में झुलस रहा अतीत आज भी जिंदा है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां आज हम बात करेंगे उस फिल्म की जिसका इंतजार हर किसी को था। जी हां, हम बात कर रहे हैं Bhool bhulaiya 3 की, kartik Aaryan, विद्या बालन और माधुरी दीक्षित की। इस फिल्म में आपको हंसी, डर और कोई ट्विस्ट के साथ एक शानदार मैसेज भी देखने को मिलेगा। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस बार रूह बाबा ने क्या धमाका मचाया है तो बने रहिए हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कहानी की। Bhool bhulaiya का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में एक नाम आता है, मंजुलिका। इस बार भी कहानी मंजुलिका की आत्मा के इर्द गिर्द घूमती है, जिसे बंगाल के एक राजा ने अपनी ही बेटी को मारकर कैद कर दिया था। लेकिन अब 2024 में रूह बाबा यानी kartik Aaryan इस महल में आते हैं मंजुलिका की आत्मा को हमेशा के लिए ख़त्म करने के इरादे से। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, मंजुलिका के साथ साथ उसकी बहन अंजलिका और भाई देवेंद्र भी सामने आते हैं और इन सब के बीच रूह बाबा को राजघराने की एक लड़की से प्यार भी हो जाता है। दोस्तों, फिल्म की शुरुआत में आपको थोड़ा लगेगा कि मेकर्स शायद कहानी को भूल गया है, क्योंकि शुरुआत में कॉमेडी का ज़बरदस्त तड़का लगाया गया है जो कुछ लोगों को इंटरटेन भी कर सकता है। लेकिन जैसे ही माधुरी दीक्षित की एंट्री होती है, फिल्म में जान आ जाती है। सेकेंड हाफ में फिल्म काफ़ी इंटरटेन करती है और विद्या बालन और माधुरी दीक्षित का साथ फिल्म को एक नया दिशा देता है। फिल्म में कॉमिक पंच थोड़ी हल्के जरूर हैं, लेकिन ट्विस्ट और मैसेज फिल्म को आखिर तक बांधे रखते हैं। अब बात करते हैं एक्टिंग की। kartik Aaryan ने अपनी एक्टिंग से एक बार फिर रूह बाबा के रोल में जान डाल दी है। हालांकि कहीं-कहीं ऐसा लगता है जैसे वो अक्षय कुमार को कॉपी कर रहे हैं, लेकिन एंड तक आते-आते वो अपना अलग ही स्टाइल दिखाते हैं। वहीं माधुरी दीक्षित की स्क्रीन प्रेजेंस और उनका अभिनय तो हमेशा की तरह शानदार है। विद्या बालन ने भी अपने रोल को पूरी तरह निभाया है। तृप्ति डिमरी का रोल एवरेज लगता है और जो कॉमेडी तिकड़ी थी यानी संजय मिश्रा, राजपाल यादव और अश्विनी कालसेकर, वो थोड़ा निराश करती है। डायरेक्शन की बात करें तो अनीस बाज़मी ने फिल्म के सेकंड पार्ट के बाद इस तीसरे पार्ट का भी निर्देशन किया है। हालांकि फर्स्ट हाफ में उनकी पकड़ थोड़ी ढीली दिखती है, लेकिन सेकंड हाफ में फिल्म वापस ट्रैक पर आ जाती है। दर्शकों को हर सीन में इंटरटेनमेंट चाहिए होता है, खासकर तब जब वो थिएटर में पैसे देकर फिल्म देख रहे होते हैं। तो कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि Bhool bhulaiya 3 एक बार फिर दिवाली पर दर्शकों को इंटरटेन करने में कामयाब होती है। अगर आप हंसी मजाक के साथ थोड़ी डर और एक शानदार मैसेज चाहते हैं तो ये फिल्म आपके लिए है। फैमिली के साथ इसे देखने का मज़ा अलग ही होगा। तो जाइए थिएटर और देखिए kartik Aaryan का ये नया अवतार। तो दोस्तों, ये था हमारा रिव्यू Bhool bhulaiya 3 का। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही मज़ेदार रिव्यू मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और फिल्म का मज़ा लीजिए।